हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Note 40 Pro phone में आप लोग auto change wallpaper को कैसे लगा सकते हो या कैसे बंद कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Note 40 Pro phone है और इस फ़ोन में जो आपको auto change wallpaper को लगाना है, अगर आप लोग चाहते हो कि गाइस आपके फ़ोन का जो लॉक स्क्रीन का wallpaper है वो ऑटोमेटिकली चेंज होता रहे जितने बार आप लोग अपने फ़ोन को लॉक और अनलॉक करते रहोगे, या अगर आपके फ़ोन में पहले से ही जो है auto change wallpaper लगा हुआ है तो आपको बंद कर देना है। तो मैं दोनों ही जो है इसी वीडियो में आपको बताऊंगा गाइस, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। auto change wallpaper को लगाने के लिए या इसको बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पर्सनलाइजेशन का, तो इस पर्सनलाइजेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस लास्ट में magazine lockscreen का, तो इस magazine lockscreen के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लॉक स्क्रीन कैरोसेल और swipe left on lock screen का। तो इन दोनों को ऑप्शन, ऑप्शन को आपको ऑन कर देना। ऑन करने के लिए इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही देख सकते हैं दोनों ऑप्शन ऑन हो जाएंगे। ऑन होने के बाद अभी आपके फ़ोन में जो है auto change wallpaper देखने को मिलेगा। आपका जो wallpaper है वो ऑटोमेटिकली चेंज होता रहेगा। जितने बार आप लोग अपने फ़ोन को लॉक और अनलॉक करोगे आपका wallpaper चेंज होता रहेगा। और अगर आपको इसको बंद कर देना है गाइस, आपके फ़ोन में पहले से auto change wallpaper लगा हुआ है, इसको बंद कर देना है, तो इन दोनों ऑप्शन को ऑफ कर दीजिए यहाँ पर से। तो देख सकते हो ओके पे क्लिक करते ही ऑफ हो जाएगा और ऑफ होने के बाद आपका auto change wallpaper भी बंद हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Note 40 Pro phone में auto change wallpaper को ऑन या ऑफ कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।